Hello dear class fourth, welcome back again online class of Naveen Pallav. प्यारे बच्चों, हमारा CHAPTER-12 फुल्ली जो है एक्सप्लेन हो गया था और उम्मीद करती हूँ आपको ये समझ में भी आया होगा, ठीक है। और इसके आपने शब्द मैत्री अपनी नोटबुक में भी किए होंगे। आप देखते हैं क्या सीखा क्या जाना। उत्तर लिखिए। बंदर ने आकर क्या किया? बंदर ने आकर लैम्प जलाया। सेकंड है, मैना ने आकर क्या कहा? आंसर है, मैना ने आकर कहा हाजिर है हुजूर का घोड़ा। थर्ड है, मनुष्य क्या लेकर आया? आंसर है, मनुष्य एक सिंह को पकड़कर लाया। फोर्थ, आदमी और शेर की लड़ाई में किसकी बड़ाई हुई? आदमी और शेर की लड़ाई में आदमी की बड़ाई हुई। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है आपका, बड़ाई को सुनकर मित्र ने क्या कहा? बड़ाई को सुनकर मित्र ने कहा कि गुलाम रहने के कारण यह अपना मौलिक गुण भूल गया है। आगे है, मिलान कीजिए। बच्चों, आप लोग जो है लेफ्ट साइड अपना 1 2 3 4 डालेंगे और इसका सही मैचिंग है 3 4 1 2। ओके, व्याकरण बोध में देखिए, समझिए और लिखिए। जैसे लड़ना का लड़ाई है, लिखना का लिखाई, चढ़ना का चढ़ाई, पढ़ना का पढ़ाई और चलना का चलाई। ख पार्ट है, निम्नलिखित शब्दों में कुछ मात्राएं छूट गई हैं, मात्राओं को लगाकर शुद्ध शब्द लिखिए। इस तरह से आप कौतूहल लिखेंगे। व्यायाम, माचिस, मनुष्य, मित्र और पुस्तक। विशेषण विशेष्य अलग कीजिए, बहुत इजी है ये। साहसी, अच्छा, अनोखा, अच्छी और अधजली, ये आपका लय पे आप बड़े की मात्रा लगा लेना, तो ये आपके विशेषण हो गए। विशेष्य है आपका जन, मनुष्य, खेल, पुस्तक और सलाई। ठीक है, ये आपने जो है पिछले चैप्टर में भी किए हैं। सोच विचार में देखिए आप, मामा किस जानवर को कहते हैं? बंदर को। सर्कस में हंसाने वाला पात्र कौन होता है? जोकर। सर्कस में रिंग मास्टर क्या करता है? आंसर है इसका, पशु पक्षियों को अपने अनुसार करतब करवाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टट्टू का उपयोग किस लिए होता है? सामान ढोने के लिए। अगला है आपका रचनात्मक गतिविधियां में कुछ अलग करें में। इसमें देखिए यहाँ पर खैपाट देख लीजिए, क्या आपने कभी चिड़ियाघर की सैर की है? चिड़ियाघर में जानवरों को क्यों कैद करके रखा जाता है? अपने शिक्षक या माता-पिता से इस विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए और 5 वाक्यों में लिखिए। घर में जब कभी भी आपने चिड़ियाघर की सैर की होगी तो वहाँ पर आपने कोई जानवर जरूर ऐसे देखे होंगे जो आपके माइंड में अभी भी होगा, तो आप उसके बारे में यहाँ पर थोड़े से वाक्य यहाँ पर लिखने हैं, 5 ही लिख दीजिए आप। ठीक है, खेल खेल में है आपका सर्कस और चिड़ियाघर में क्या अंतर होता है बच्चों, आपको अच्छी तरह से आता होगा, तो इसमें इसके बारे में भी आपको पहले सर्कस के बारे में फिर चिड़ियाघर के बारे में अंतर ही आपको ये भी होमवर्क में करना है। ठीक है बच्चों, ये हो गया आपका CHAPTER-12 कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ कि आपको सारे आंसर समझ में आ गए होंगे और, और आप लोग स्वच्छ हैंड राइटिंग में अपने सारा चैप्टर के क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करेंगे। Okay, till then take care, do your work carefully, bye bye.